Hello dear students, welcome again to my channel. बेटा हम कर रहे हैं कक्षा आठ गणित के विद्यार्थियों की कार्यपुस्तिका का हल और आजकल हमारा चल रहा है अध्याय नंबर छः जिसका नाम है वर्ग और वर्गमूल। आप देख सकते हैं और इसका ये हमारा लास्ट लेक्चर होगा। प्रश्न संख्या दस तक मैं ऑलरेडी आपको करवा चुकी हूँ और अगर अभी तक आपने चैनल को इतने सारे लेक्चर्स देखने के बाद भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स को शेयर करें। लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर प्रेस करें। चलते हैं आगे मेन टॉपिक पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो और समझो। क्या कहता है ये। यहाँ पर कुछ संख्याएं लिखी हैं, यहाँ पर उन संख्याओं का वर्गमूल लिखा है। यहाँ सौ लिखा है और सौ का वर्गमूल दस लिखा है। एक लिखा है, एक का वर्गमूल एक लिखा है। एक बटे सौ का वर्ग एक बटा सौ, ये केवल एक बटा सौ है। इसका मतलब है जब हम इसको दशमलव में बदलेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो एक। तो जो इसका वर्गमूल है, जो एक बटा सौ का वर्गमूल है वो एक बटा दस है। कि एक का वर्गमूल, भाई देखो ना, एक बटे सौ का वर्गमूल निकालने का मतलब होता है एक का भी वर्गमूल निकालना है और सौ का भी, दोनों को मैं निकाल ही चुकी हूँ। तो एक का तो देखो ना, एक का तो वर्गमूल एक आ चुका है, सौ का वर्गमूल दस आ चुका है, तो ये हो गया एक बटा दस। एक बटा दस को जब दशमलव में बदलोगे तो जीरो पॉइंट एक। तो इतना सारा लंबा नहीं किया, यहाँ डायरेक्ट शॉर्टकट किया है। ध्यान दें। अब ये लड़की क्या कह रही है, ये लड़की कहती है ऊपर दी गई संख्याओं में प्रत्येक संख्या अपनी पूर्व संख्या का सौवां भाग है। संख्याएं, वर्गमूल नहीं देखना, वर्गमूल नहीं देखना, संख्याएं देखनी है। पहली संख्या कितनी थी? सौ थी। दूसरी संख्या एक थी जो कि सौ का सौवां भाग, यानी सौ को सौ से भाग करने पर एक आता है, तो वो सौ का सौवां भाग थी। ठीक है, इससे अगली देखना, ये पहली संख्या है, इससे अगली संख्या ये है। अब इससे अगली संख्या एक का भी सौवां भाग है, यानी एक को भी सौ से भाग कर दिया। आप कोऑर्डिनेट कर पा रहे हो? आप इस बात को देखो, यहाँ से समझो। पहली संख्या क्या थी? सौ थी। दोनों तरफ ध्यान देना, मेरी उंगली पर, मेरे पेन पर। ये संख्या सौ थी, सौ को सौ से भाग किया, अगली संख्या एक आ गई। एक को सौ से भाग किया, अगली संख्या एक बटा सौ आ गई। क्लियर है यहाँ तक? अब हम यहाँ पर इनके लिखिए, ये तो थी बेटा जी संख्याएं। अब हम यहाँ पर इनके जब वर्गमूल लिखते हैं तो ये क्या कहती है, ये वही बता दिया, एक सौ का सौवां भाग है, जीरो पॉइंट जीरो एक एक का सौवां भाग है। यही बात मैंने आपको यहाँ पर बताई है।
अब देखो इसी प्रकार इनसे संबंधित वर्गमूल संख्याओं में क्या तुम कोई पैटर्न देख पा रहे हो? ध्यान देना, सौ का वर्गमूल हो गया दस और एक का वर्गमूल हो गया एक। आप जरा ध्यान दो, दस का दसवां भाग, दस को दस से भाग करोगे तो वर्गमूल कितना आएगा, कट कर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। और एक को फर्दर फिर दस से भाग करोगे तो इसका वर्गमूल आ जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट एक आ जाएगा। अगर संख्याएं सौ सौ से भाग हो रही हैं तो वर्गमूल दस दस से भाग हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि सौ का वर्गमूल दस होता है। अगली संख्या पिछली को सौ से भाग करने पर आ रही है, तो यहाँ उन संख्याओं का वर्गमूल पिछली को दस से भाग करके आ रहा है। बस इतना सा पैटर्न है। एक दस का दसवां भाग है, जीरो पॉइंट एक भी एक का दसवां भाग है। यही पैटर्न यहाँ चल रहा है। चार सौ संख्या है, चार सौ का वर्गमूल बीस होता है, चार चार का वर्गमूल दो होता है, चार बटे सौ का वर्गमूल, चार का वर्गमूल हो गया दो, सौ का हो गया दस, तो दो बटा दस। अब तुमने किस बात को समझना है, इन्हीं संख्याओं को फिर लिखूं मैं। चार सौ, चार सौ का सौवां भाग चार आ गया, ये आ गया, और चार का सौवां भाग यानी कि चार, चार सौ था, चार सौ को सौ से भाग कर दिया चार आ गया, चार को सौ से भाग कर दिया जीरो पॉइंट जीरो चार आ गया। अब इनके वर्गमूल की बात करो, चार सौ का वर्गमूल होता है बीस, चार का वर्गमूल होता है दो। कैसे आया, बीस को दस से भाग करो दो आ गया। भाई इसका वर्गमूल बीस था, इसका कितना आ गया दो, और इसको फिर दस से भाग कर दो तो वर्गमूल आ गया जीरो पॉइंट दो। यानी कि अगर संख्याएं सौवां भाग है तो वर्गमूल दसवां भाग हो जाएंगे। बहुत एक सिंपल सा लॉजिक है जिसकी हम मुझे नहीं लगता कोई आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली, क्योंकि हमारे पास बहुत ट्रिक्स हैं वर्गमूल ज्ञात करने की। अब ये कहता है ऊपर दिए गए पैटर्न को समझकर रिक्त स्थान को भरो। चौंसठ सौ का वर्गमूल बहुत ही आसान है, आप समझें। चौंसठ सौ का वर्गमूल आप इसके दो हिस्से कर लो, चौंसठ गुणा सौ, चौंसठ का वर्गमूल कितना होएगा आठ, सौ का वर्गमूल कितना होएगा दस, आठ ढाई अस्सी, तो चौंसठ सौ का वर्गमूल कितना हो गया अस्सी हो गया। चौंसठ का वर्गमूल अभी अभी मैं बता चुकी हूँ कितना होता है, आठ होता है। अब बच गया जीरो पॉइंट छः चार। थोड़ा सा समझना है, थोड़ा सा थोड़ा सा समझना है, फिर हमें दशमलव तक जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। हाँ दिखाई दे रहा है ना आपको, ये देखो ये संख्या थी चौंसठ सौ, चौंसठ सौ को सौ से भाग करा तो चौंसठ आया, और चौंसठ को सौ से भाग करा तो जीरो पॉइंट छः चार आया।
ये आ गई ऊपर की तीनों संख्याएं। चौंसठ सौ का वर्गमूल अस्सी आया, अस्सी को दस से भाग करा तो आठ आया। अब आठ को दस से भाग कर दो यानी कि जीरो पॉइंट आठ आ जाएगा इसका वर्गमूल। मोटी सी बात है, अस्सी था, अस्सी को दस से भाग किया आठ आ गया, आठ को दस से भाग किया जीरो पॉइंट आठ आ गया, खत्म। अब ये कहता है सारणी में से पैटर्न ढूंढो और लिखो, तो मैं जल्दी से यहाँ पर पहले आपको पैटर्न लिख देती हूँ। अब ये देखिए मैंने पैटर्न यहाँ लिख दिया है ताकि आपका समय ख़राब ना हो। यदि दूसरी संख्या, दूसरी संख्या ध्यान देना, दूसरी संख्या पहली संख्या का सौवां भाग है, जो भी दूसरी संख्या है, ये देखो सौ का सौवां भाग एक था, चार सौ को सौ से भाग किया तो चार आ रहा था, चौंसठ सौ को सौ से भाग किया तो चौंसठ आ रहा था। यदि दूसरी संख्या पहली संख्या का सौवां भाग है तो दूसरी संख्या का वर्गमूल भी पहली के वर्गमूल का दसवां भाग होगा। ये पैटर्न हमने यहाँ से पकड़ा है, बार बार मैंने बता दिया है, आप इसको लिख लीजिएगा। इस पैटर्न का उपयोग कर, अब ये देखो ये कितना बन रहा है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख छः लाख चालीस हजार और zero point double zero six four का मान बताओ। तो सबसे पहले तो मैं ले लेती हूँ छः लाख चालीस हज़ार का वर्गमूल। वैसे तो ये बहुत आसान है लेकिन मैं आपको इसको टुकड़े करके बताती हूँ। ये बना चौंसठ गुणा सौ गुणा सौ का वर्गमूल। देखो ना चौंसठ, फिर दस हज़ार है तो दस हज़ार का मतलब कितना हो गया सौ गुणा सौ, तो चौंसठ का वर्गमूल हो गया आठ, सौ का हो गया दस और फिर दस, तो ये वर्गमूल हमारा कितना आ जाएगा, आठ सौ आ जाएगा। बेहद आसान, ठीक है। अब इसका वर्गमूल इस पैटर्न से अगर हमें डायरेक्ट निकालना है तो आपको एक बात का ध्यान देना पड़ेगा कि छः लाख चालीस हज़ार को मैं कितने से भाग करूं कि point double zero six four आ जाए। और आप इसको छः लाख चालीस हज़ार से ना लो, छः लाख चालीस हज़ार से ना लो, आप ऐसा करो चौंसठ का वर्गमूल कितना होता है, आठ होता है, तो ये चौंसठ का कितना भाग है, ये चौंसठ का दस हज़ारवां भाग है। ध्यान देना मेरी बात पर, point double zero six four का मतलब होता है चौंसठ बटे दस हज़ार, एक दो तीन चार जीरो दस हज़ार। अब तुम एक बात को समझना कि अगर अगली संख्या पिछली का सौवां भाग है, सौवां भाग है तो जो वर्गमूल है वो दसवां भाग हो जाएगा। अब ये दस हजारवां भाग है तो वर्गमूल कितना हो जाएगा, इसका सौवां भाग हो जाएगा, यानी आठ बटे सौ हो जाएगा। तो जब मैं इसका वर्गमूल निकालती हूँ तो वो आठ बटे सौ यानी कि जीरो दशमलव जीरो आठ बनेगा। वैसे मैं आपको इसका डायरेक्ट तरीका भी बता दूँ कि दो अंक यहाँ हैं और दो अंक यहाँ हैं, तो चौंसठ का वर्गमूल तो बनेगा आठ और इन दो जीरो की बन जाएगी एक सिंगल जीरो और यहाँ दशमलव लग जाएगा। बिल्कुल आसान सा तरीका।
ऐसे ही यहाँ पर था, दशमलव के बाद चौंसठ था, चौंसठ के नाम का आठ लग गया और दशमलव के नाम का दशमलव लग जाता है। क्लियर है आपको, समझ आ रही है मेरी बात? तो ये बहुत आसान सा सवाल था। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या बारह पर। नीचे दी गई संख्याओं के वर्ग निकालो। वर्ग का मतलब समझ लो, एक का वर्ग करना है भाई हमने, एक का वर्ग, तो एक का वर्ग का मतलब एक करके दिखा रही हूँ बस मैं, एक गुणा एक और वो कितना आ जाएगा एक। अब बाकियों का आपने रफ में कर लेना है। माइनस एक के वर्ग का मतलब माइनस एक गुणा माइनस एक, एक एकम एक और घटा घटा जमा एक, तो ये भी जमा का एक आएगा। दो का वर्ग करोगे तो कितना बनेगा, दो दूनी चार। लेकिन जब तुम माइनस दो का वर्ग करोगे तो वो क्या बनेगा, माइनस दो गुणा माइनस दो, माइनस माइनस हो गया प्लस चार, ये भी चार। तीन का वर्ग नौ, माइनस तीन का भी नौ, चार का वर्ग चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, छः छिक छत्तीस, माइनस छः का भी छत्तीस। समझा दिया है मैंने यहाँ करके। दस ढाई सौ और माइनस दस को माइनस दस से करोगे तो भी सौ आएगा। उपर्युक्त सारणी में किन किन संख्याओं के वर्ग समान है, तो देखो जरा, एक और माइनस एक का दोनों के वर्ग समान है, दो और माइनस दो का समान है, तीन व माइनस तीन का समान है, चार व माइनस चार का समान है, छः और माइनस छः का समान है और दस और माइनस दस का समान है। क्यों समान है? क्योंकि बस संख्याएं तो वही हैं और दो नेगेटिव को जब गुणा करते हो तो पॉजिटिव बन जाता है। अब ये पूछता है कि क्या वे संख्याएं समान हैं? कौन सी संख्याएं? क्या एक और माइनस एक समान हैं जिनके वर्ग समान आ रहे हैं? नहीं, संख्याएं समान नहीं हैं। नहीं, वो लिखना चाहो लिख दो, नहीं तो ये ज़रूरी नहीं है। नहीं, संख्याएं समान नहीं हैं, फिर भी वर्ग समान आ गए। इस प्रकार तुम किस निष्कर्ष पर पहुंचते हो? हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि दो असमान संख्याओं का वर्ग समान हो सकता है, ठीक है ना। या एक ही संख्या है जो पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है, तो वो बात लिखो बल्कि आप धनात्मक व ऋणात्मक संख्याएं यदि मान में समान है, मान में यानी उनकी वैल्यू इक्वल है, धनात्मक व ऋणात्मक संख्याएं यदि मान में समान हैं तो उनका वर्ग समान होता है। वर्गमूल की बात नहीं कर रहे अब हम, हम बात कर रहे हैं वर्ग की, उनका वर्ग समान होता है, ठीक है।
अब आगे समझो, x की घात दो बराबर है चार है, x के किन किन मानों के लिए यह समीकरण सत्य है। आपने हल नहीं करना, कुछ नहीं करना, आपको कहा गया है कि x की पावर दो चार है, यानी मैं x की जगह क्या रख दूं कि मेरा उसका वर्ग करूं तो मेरा उत्तर चार बन जाए। आपके बिल्कुल ऊपर यहाँ सवाल है, अगर मैं x की जगह दो रख दूं, ध्यान देना, तो ये बनेगा दो का वर्ग और दो का वर्ग कितना आएगा चार। अगर मैं x की जगह माइनस दो रख दूं तो भी माइनस दो का वर्ग कितना हो जाएगा, माइनस दो गुणा माइनस दो यानी चार। कहने का मतलब है कि यहाँ पर x के स्थान पर क्या क्या रख सकते हैं, तो यहाँ x के स्थान पर दो रख सकते हैं और x के स्थान पर माइनस दो रख सकते हैं। सिंपल, ठीक है ना। अगर नहीं समझ आए बेटा कमेंट बॉक्स में लिखो, मैंने आपके लिए व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उसके थ्रू आप अपने प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो। और अगर लेक्चर समझ आए सब्सक्राइब जरूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करना है। निम्नलिखित समीकरण या इक्वेशन को हल करो। पहला देखो, x की दो घटा सोलह बराबर है जीरो। जब भी हम किसी समीकरण को हल करते हैं तो चर को एक तरफ रख लेते हैं, तो x की दो को तो यहीं रखेंगे, सोलह घटा का है, राइट साइड में जाएगा तो जीरो में जुड़ जाएगा, जीरो जमा सोलह, ये बन गया x की पावर दो बराबर है सोलह। अब हमने कुछ नहीं करना, आप इसको डायरेक्ट x की वैल्यू लिख दो, एक वैल्यू हो गई चार और एक वैल्यू हो गई माइनस चार। वैसे इसको करने का जो सही तरीका बड़ी कक्षाओं में होता है वो ये होता है, x की घात दो बराबर है सोलह, दोनों तरफ हम लेंगे वर्गमूल, इस वर्गमूल से वर्ग कटकर x आ जाएगा और सोलह का जो वर्गमूल है वो जमा का भी चार बनता है और घटा का भी चार बनता है, तो x के दो उत्तर आते हैं। लेकिन इसका लॉजिक हम यहाँ ऊपर समझ चुके हैं कि जमा की और घटा की संख्याओं का वर्ग समान आता है। आगे बढ़ते हैं, x की दो जमा दो बराबर है ग्यारह, दो को राइट साइड में ले जाओ, ऐसे एरो लगाया करो, तरीके से किया करो काम को। ग्यारह यहीं रह गया, दो को राइट में ले जाओ, माइनस का हो गया, ग्यारह में से दो गए, नौ बच गया। सवाल बन गया x की पावर दो बराबर है नौ, यानी कि x का वर्ग नौ है, तो x का मान क्या क्या हो सकता है, तो x का एक मान तीन होगा और एक मान माइनस का तीन होगा। ये आसान सा सवाल था, सारे ही आसान है। तीन एक ही दो बराबर है तीन सौ तिरसठ। जब भी कोई समीकरण हल करना होता है तो हमें उसमें दिए गए चर का मान निकालना होता है, तो हमें ए का मान निकालना है। तो ए का मान निकालने के लिए ए वाली रकम यानी ए की दो को तो लेफ्ट में रखो, तीन को राइट में ले जाओ। अब तीन जो है यहाँ जुड़ नहीं रहा, एक ही दो से गुणा हो रहा है तो ये इससे भाग हो जाएगा, तो तीन सौ तिरसठ बटे तीन। अब जिन बच्चों को काटना ना आए वो तीन सौ तिरसठ को ऐसे बीच में रखो, तीन से भाग करो, तीन एकम तीन, जीरो, ऊपर से उतारा छः, तीन दूनी छः, छः में से छः गए जीरो, ऊपर से उतारा तीन, तीन एकम तीन जीरो, भागफल आ गया एक सौ इक्कीस। और जिन बच्चों को काटना आता है वो मुँह जुबानी तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तो ये कितना आ जाएगा एक सौ इक्कीस। और एक सौ इक्कीस किसका वर्ग होता है, याद करो ग्यारह को जब ग्यारह से गुणा करते हैं तो एक सौ इक्कीस आता है, तो ग्यारह का वर्ग भी एक सौ इक्कीस होता है और माइनस ग्यारह का वर्ग भी एक सौ इक्कीस होता है। तो जब हम यहाँ से इसको आगे हल करेंगे, ए का वर्ग एक सौ इक्कीस है ना, तो ए का ए का मान ग्यारह भी होगा और माइनस का ग्यारह भी होगा। आगे बढ़ूँ, लास्ट पार्ट है शायद ये इसका, चार टी की दो बराबर है उनचास, तो ये हो गया टी की दो बराबर है उनचास बटे चार। अब यहाँ ध्यान देना है, अब हमें टी का मान निकालना है। अब उनचास चार से भाग नहीं होगा क्योंकि उनचास विषम है, चार सम है, लेकिन उनचास का वर्गमूल अलग निकल सकता है और चार का अलग निकल सकता है। उनचास का वर्गमूल होता है सात या घटा सात, चार का होता है दो या घटा दो। तो हम यहाँ से डायरेक्ट टी का एक मान ले लेते हैं सात बटे दो। अब देखो ना, अब देखो सात बटे दो का जब आप वर्ग करते हो तो इसका मतलब सात बटे दो को सात बटे दो से गुणा करोगे, अंश को अंश से करोगे उनचास, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से करोगे, डिवीजन में फोर आ गया ना, फोर्टी नाइन बाई फोर। और टी की दूसरी वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन बाई टू। क्यों? क्योंकि भैया जब माइनस सेवन बाई टू को माइनस सेवन बाई टू से करोगे, माइनस माइनस प्लस, ये आ गया बेटा उनचास बटे चार। तो ये दोनों हमारे आंसर आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौदह। एक वर्गाकार होल के वर्गाकार फर्श का क्षेत्रफल पंद्रह सौ इक्कीस वर्ग मीटर है। ये एक वर्गाकार होल मैंने बना दिया। होल तो देखो बनेगा नहीं क्योंकि थ्री डी में होता है, ये उसका फर्श बना दिया। तो ये फर्श की लंबाई हो गई एक्स मीटर, बेटा ये फर्श की चौड़ाई हो गई एक्स मीटर, और इस पूरे फर्श का जो क्षेत्रफल है वो एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस वर्ग मीटर है। फर्श की एक भुजा की लंबाई ज्ञात करो, ठीक है ना। तो हम क्या लिख देते हैं, माना फर्श की एक भुजा, माना फर्श की एक भुजा एक्स मीटर, तो जो हमारा फर्श का क्षेत्रफल आएगा, याद करो वर्गाकार वर्गाकार फर्श का क्षेत्रफल क्या होता है, ये होता है भुजा गुणा भुजा, यानी x की दो, और ये तो हमें एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस दे रखा है, यानी x की घात दो किसके बराबर हो गई, एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस के। और ये बिल्कुल वैसा ही सवाल आ गया जो अभी हमने पीछे किया है, लेकिन वो तो बड़े छोटे छोटे थे, उनमें तो हमें आसानी से पता लग गया था।
कि इसका वर्गमूल क्या होगा। अब इसका वर्गमूल निकालने के लिए हम मदद लेंगे अभाज्य गुणनखंड की। तो यहाँ मैं लिखती हूँ एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस और ये देखो इक्कीस के पीछे एक है तो ये दो पे तो जाएगा नहीं, अभाज्य गुणनखंड। तो तीन पे देखते हैं, तीन पे कब जाएगा, पहले इसके अंकों का योग कर लो, एक और पाँच छः, छः और दो आठ और एक नौ, बिल्कुल ये तीन पर जा रहा है। तो तीन पाँच पंद्रह, ना जाने की जीरो, तीन सात इक्कीस, पाँच और सात बारह, ये फिर तीन पे जा रहा है, तीन एकम तीन, पाँच में से तीन गए दो, तीन छः अट्ठारह, तीन नीम सत्ताईस, एक सौ उनहत्तर, नौ और छः पंद्रह और एक सोलह, ये नहीं जाएगा, ये जाएगा तेरह पे, तेरह एकम तेरह, तेरह तीन उनतालीस, और ये बन गया बेटे तेरह एकम तेरह। ध्यान देना एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस के जोड़े बनते हैं तीन गुणा तीन गुणा तेरह गुणा तेरह, और जब आप इसका वर्गमूल करोगे तो वर्गमूल करते समय इसका ऊपर वर्गमूल लगेगा और ये दो दो के जोड़े अकेले होकर बाहर आ जाते हैं। अब इसका हल कराने के लिए मुझे थोड़ी सी जगह चाहिए तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, वो मैं यहाँ कर देती हूँ। ठीक है, पंद्रह सौ इक्कीस का वर्गमूल हो जाएगा। जब इस वर्गमूल में से दो बार तीन है तो एक बार बाहर आ जाएगा, दो बार तेरह है तो एक बार बाहर आ जाएगा, और ये बन जाएगा तेरह तिये उनतालीस। यानी जब x की पावर दो एक हज़ार पाँच सौ इक्कीस है तो x की वैल्यू उनतालीस होगी। अब हमने यहाँ माइनस उनतालीस नहीं लिया, क्यों नहीं लिया? क्योंकि कभी भी वर्ग की भुजा ऋणात्मक नहीं होती है। तो हमारे पास जो वर्ग की भुजा आएगी, फर्श की जो भुजा आएगी, वो केवल और केवल उनतालीस मीटर आ जाएगी। ठीक है, आगे बढ़े। अब हमारा एक लास्ट टॉपिक रह जाता है पाइथागोरियन त्रिक का, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तीन संख्याएं एक्स वाई जेड जो इस प्रकार हों, ध्यान देना कि z का वर्ग बराबर है x का वर्ग जमा y का वर्ग लिखा जा सके, उन्हें पाइथागोरस त्रिक कहते हैं। पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स भी हम उनको इंग्लिश में बोल देते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैंने ले ली तीन संख्याएं, तीन, चार और पाँच। कोई संख्या एक x है, एक y है, एक z है, कुछ भी हो सकती है। तीन का वर्ग करो नौ आएगा, चार का वर्ग करो सोलह आएगा, पाँच का वर्ग करो पच्चीस। जब हम नौ और सोलह को जोड़ते हैं तो क्या हमारा पच्चीस बनता है? बिल्कुल बनता है। तो हमने जो बात नोट की वो वो नोट करने वाली बात को समझ लेना अब आप जरा ध्यानपूर्वक कि नौ क्या है, तीन का वर्ग है, सोलह क्या है, चार का वर्ग है, पच्चीस क्या है, पाँच का वर्ग है।
अगर हमारे पास कोई ऐसी तीन संख्याएं हैं जिनमें से किन्हीं दो का वर्ग का जोड़ तीसरे के वर्ग के बराबर हो, तो वो तीनों संख्याएं पाइथागोरियन, गोरियन भी बोल देते हैं, हिंदी में पाइथागोरस त्रिक बोल देते हैं, इंग्लिश में इनको पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स बोल देते हैं। ट्रिपलेट्स, ट्रिपलेट्स माने जो तीन का जोड़ा हो। और ऐसे कोई कोई ही नंबर होते हैं। इन नंबरों की खासियत क्या होती है कि अगर मैं तीन सेंटीमीटर का आधार लूँ, चार सेंटीमीटर का लंब लेकर एक समकोण त्रिभुज बनाऊं, तो उसका कर्ण हमेशा कितना आएगा, पाँच सेंटीमीटर आएगा। ठीक है, जो लॉजिक है वो आपने समझना है। अब इसको एक बार वैसे देख लेते हैं आपकी परिभाषा के अनुसार कि अगर x, y और z कोई तीन संख्याएं हैं और x का वर्ग और y का वर्ग z के वर्ग के बराबर हो जाए। अब ये ध्यान रखना कि ये उलट पुलट सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मैं कह दूं y का वर्ग और z का वर्ग x के वर्ग के बराबर हो या z का वर्ग और x का वर्ग y के वर्ग के बराबर हो, तो ये तीनों संख्याएं पाइथागोरियन त्रिक कहलाएंगी। समझ आ रही है बात? तो यही बात ये कहा कहा है इसने, तीन चार और पाँच, छः आठ और दस, छः आठ और दस भी ले रहा है। छः का वर्ग देखो छत्तीस, आठ का वर्ग देखो चौंसठ, दस का वर्ग देखो सौ। छत्तीस में चौंसठ जोड़कर देखें सभी बच्चे कितना आ रहा है, सौ। यानी कि छः का वर्ग जमा आठ का वर्ग दस के वर्ग के बराबर है, तो छः आठ और दस भी पाइथागोरियन त्रिक हो जाते हैं। तो एक एक मैंने ट्रिपलेट बताया, त्रिक त्रिक माने जो तीन तीन का पेयर हो, ट्रिपलेट ही बोल देते हैं हम। तीन चार पाँच हो गया, छः आठ दस हो गया, ऐसे बहुत मिलेंगे। अब हमें उन उनको ढूंढना है, देखना है। तो तीन चार पाँच और छः आठ दस पाइथागोरियन त्रिक हैं। आगे चलें, नीचे कुछ प्रश्न संख्या पंद्रह, नीचे कुछ समकोण त्रिभुज दिए गए हैं, इनकी भुजाओं के बीच दिए गए अधूरे संबंधों को पूरा करो। यहाँ लिखा हुआ ये दब रहा है इसमें बुक में, पूरा करो। ठीक है, तरीका मैंने अभी बता दिया है। जब भी पाइथागोरियन त्रिक की बात आती है तो एक समकोण त्रिभुज बनता है, तो आधार का वर्ग, एक सिंपल सी बात है, ये आधार है जो नीचे है, ये जो खड़ा है नब्बे के एंगल पर ये लंब है, और ये भुजा हमारी कर्ण है। तो हमने साफ तौर पर क्या देखना होता है कि आधार का वर्ग जो नीचे है और जमा लंब का वर्ग किसके वर्ग के बराबर होता है, कर्ण के वर्ग के बराबर होता है। तो ये क्यू आधार है, आर लंब है, पी कर्ण है। तो ये कह रहा है कि पी का वर्ग बराबर होगा क्यू का वर्ग जमा किसका, सिंपल सी बात है, आर का वर्ग। ये नब्बे का एंगल है तो इसके सामने कर्ण है, तो पी का वर्ग इन दोनों के वर्गों के जोड़ के बराबर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखो जरूरी नहीं है समकोण त्रिभुज ऐसे ही बने, इसको उल्टा भी घुमा सकते हैं, इसको उल्टा भी घुमा सकते हैं। ये देखो जरा समझने की कोशिश करो, समकोण त्रिभुज है ये, इसी की तरह है बिल्कुल सीधा। ऐसे कर दूंगी तो ये इस तरह दिखेगा आपको, आप इसको ऐसे देख रहे हो तो ये देखो दिख रहा है सीधा, दिख रहा है ना सभी बच्चों को। ये लंब है, ये आधार है, ये कर्ण है। अब मैं इसको ऐसे कर दूं, ऐसे जैसे इसने किया हुआ है, जैसे इसने किया हुआ है। अगर मैं इसको ऐसे कर दूं तो क्या ये नब्बे का कोण नहीं है? भैया ये नब्बे का कोण तो अभी भी है, नब्बे का कोण तो ये अभी भी है, है ना। तो ये आधार हो गया, ये लंब हो गया, नब्बे के जस्ट सामने कर्ण हो गया। तो ऐसे टेढ़ा करने से यूं फर्क नहीं पड़ेगा कि ये समकोण त्रिभुज नहीं है। ध्यान से सुने, तो ये हो गया कर्ण। तो x की, ये x है, x की दो घटा ले रहा है। अब घटा में चाहे तो Q को ले जाओ या R को, तो या तो Y को ले जाओ या Z को। तो x की दो की घटा में या तो Y की दो को ले जाओ तो बराबर रह जाएगा Z की दो। इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो कि Z की दो को तो इधर ले आओ और Y की दो को उधर ले जाओ, दोनों ही उत्तर हमारे बिल्कुल बिल्कुल सही हैं। समझ में आ रही मेरी बात? देखें एक बार ज़रा फिर से देखने की कोशिश करें। अगर मैं इसको बिल्कुल ऐसे सीधा कर दूं तो इस चित्र के अनुसार ये x है, ये y है, ये z है, ये नब्बे का कोण है। तो पाइथागोरियन त्रिप क्या कहता है कि दो का वर्ग तीसरे के बराबर होगा, x की दो, x का वर्ग होगा y का वर्ग जमा z का वर्ग। अब इसको इधर ले आओ तो y का वर्ग घट गया, z का राइट में रह गया, या z को इधर ले आओ, ठीक है, और y का राइट में रह गया। तो दोनों बातें एक ही हैं, कान किधर से भी पकड़ लीजिए, पकड़ना है, समझे बात को, तो दोनों ही सत्य हैं। आगे चलते हैं। देखो ये लड़की सीढ़ी चढ़ रही है, तो एक दीवार ऐसे है और एक ऐसे है। ये छः है, ये नब्बे का कोण है, ये आठ है और ये कर्ण है, ये कर्ण है। तो कर्ण का वर्ग, ए का वर्ग किसके बराबर होगा? छः का वर्ग जमा आठ का वर्ग, ठीक है। और ये लास्ट है हमारा, ये पंद्रह है, ये के है और ये सत्रह है। हमें वैल्यू नहीं निकालनी कोई भी, हमें बस संबंध बताना है। तो के का वर्ग, अब ध्यान देना मेरी बात पे, के नीचे है पंद्रह सत्रह के। एक बार यहाँ समझाती हूँ रफ पेपर पे मैं आपको एक बार। ये है बच्चे पंद्रह, ये है बच्चे सत्रह, ये है के नब्बे के सामने। तो ये क्या सीखा है हमने, सत्रह का वर्ग, सत्रह बड़ा है ना, तो सत्रह का वर्ग होगा के का वर्ग जमा पंद्रह का वर्ग। इन दोनों के वर्गों का जोड़ सत्रह के वर्ग के बराबर होगा। लेकिन ये तो के को एक तरफ रख रहा है, <coughs> सॉरी, ये तो के को एक तरफ रख रहा है, जब के एक तरफ है, के एक तरफ है तो स्थान किसने छोड़ा, पंद्रह ने, पंद्रह इधर आ गया तो सत्रह के वर्ग में से पंद्रह के वर्ग को घटा दोगे तो के का वर्ग आ जाएगा। तो के का के का वर्ग बराबर है सत्रह का वर्ग घटा पंद्रह का वर्ग। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा सत्रह का वर्ग घटा पंद्रह का वर्ग। ठीक है, आगे बढ़ूँ। और ये लास्ट पेज है हमारा इस कार्यपुस्तिका वर्ग और वर्गमूल का, लास्ट क्वेश्चन और है ये, और ये है हमारा last part question number fifteen का। देखो ये नब्बे का कोण है तो इसके सामने ये कर्ण है यानी ये बड़ा है, तो तेरह का वर्ग एक तरफ हो जाएगा और ये इन दोनों के वर्गों के जोड़ के बराबर हो जाएगा, पी का वर्ग जमा पाँच का वर्ग। समझ आ रहा है बेटा, पी का वर्ग जमा पाँच का वर्ग। अब हम चलते हैं प्रश्न संख्या सोलह पर। देखो आप देखो ध्यान से, ये एक खेत है, यहाँ ये गायें दिख रही है आपको सबको। ये कह रहा है गाय को आयताकार खेत के ए सिरे से, ये है ए सिरा, सी सिरे तक जाना है। ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। गाय को यहाँ से यहाँ आना है, ये गेट दिख रहा है, एक गेट सी पे भी है। बताओ किस रास्ते से जाए कि उसे कम से कम दूरी तय करनी पड़े। बिल्कुल सिंपल है, वो ऐसे सीधी आए, ऐसे सीधी आए, ए से सी तक बिल्कुल सीधी आएगी तो उसका देखो, एक तो वो यहाँ से ऐसे ऐसे आए या ऐसे ऐसे आए, वो लंबा पड़ेगा, और ए से सी तक आएगी तो उसको सबसे छोटा पड़ेगा। तो सबसे पहले तो प्रश्न ये है कि किस रास्ते से जाए, तो आपको यहाँ लिखना है गायें ए सी विकर्ण के साथ जाए, एक गायें ए सी विकर्ण के साथ जाए। हो गया। इस रास्ते को चित्र में दर्शाओ। दर्शा दिया हमने, ये रास्ता दर्शा दिया, और उसका नाप भी बताओ। अब नाप बताने के लिए इसी को दोबारा देखो ध्यान से, अगर मैं हल्का सा यहाँ डायग्राम और बना लूँ, ये ये और ये, तो ये तो मेरा ए पॉइंट है जहाँ गाय देखो ये खड़ी है, ये दूरी मेरी चौबीस मीटर है, ये पॉइंट बी है, ये सी है और ये दूरी सत्तर मीटर है और ये नब्बे का कोण है, तो मुझे ए सी बताना है। तो ये तो पाइथागोरियन त्रिक हो गया, त्रिक हो गया ना। तो अब हम उससे क्या करते हैं कि ए सी का वर्ग, ए सी का वर्ग बराबर है क्या होगा, ए बी का वर्ग, ठीक है, जमा बी सी का वर्ग, यानी कि चौबीस का वर्ग, ए सी का वर्ग आ जाएगा चौबीस का वर्ग जमा में सत्तर का वर्ग। अब ये तो आपको हल करना पड़ेगा, कैसे हल करोगे? अब देखो चौबीस के वर्ग का मतलब है चौबीस को चौबीस से गुणा करना है, गुणा कर लेना, पाँच सौ छिहत्तर, चौबीस चौको छियानवे, नौ पाँच सौ छिहत्तर आएगा।
तो ये तो आएगा पाँच सौ छिहत्तर और सात का वर्ग होता है उनचास, सत्तर का हो जाएगा उनचास सौ। पाँच सौ छिहत्तर जमा उनचास सौ, चार हज़ार नौ सौ में जब मैं पाँच सौ छिहत्तर जोड़ूंगी तो ये बनेगा छः सात नौ और पाँच चौदह और चार और एक पाँच, पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर। तो ए सी का वर्ग आ गया पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर। ए सी का वर्ग आ गया पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर। अब हमने ये विकर्ण बताना है, तो विकर्ण बताने का मतलब हमने ए सी का मान ज्ञात करना है। हमें ए सी का वर्ग पता है पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर है, तो हमें ये बताना है कि पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर किसका वर्ग है, यानी हमें पाँच हज़ार छिहत्तर का वर्ग, पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर का वर्गमूल करना है। इसके लिए हम करेंगे पाँच हज़ार चार सौ छिहत्तर के अभाज्य गुणनखंड, जो कि बहुत लंबे भी पड़ सकते हैं। दो दूनी चार, दो साते चौदह, दो तिया छः, दो आठे सोलह, फिर दो पे जाएगा, दो एकम दो, दो तिया छः, दो छिक्के बारह, दो नीम अट्ठारह, नौ छः पंद्रह, ये तेरह पे जाएगा, तेरह एकम तेरह, ना जाने की जीरो, और नहीं तेरह एकम तेरह, ये बेटा तेरह पे भी नहीं जाएगा, ये जाएगा आपका सैंतीस पे। हम इसको लंबी विभाजन विधि से भी कर सकते हैं। देखो मैं आपको जल्दी से एक बार फटाफट बताना चाहूँगी, लेक्चर तो बहुत लंबा हो जाएगा। लंबी विभाजन विधि से जब हम वर्गमूल निकालते हैं तो हम इस तरीके से करते हैं कि दो दो के टुकड़े कर लेते हैं और यहाँ पर एक पूर्ण वर्ग संख्या से हम भाग करते हैं। तो आठ आठ चौंसठ तो बड़ा हो जाएगा, तो सातों सातों उनचास आएगा, चौदह में से नौ गए पाँच, ऊपर से ये छिहत्तर उतार लिया और सात और सात को जोड़ा तो चौदह आया, और चौदह के पीछे एक संख्या लगाएंगे जो कि मैंने चार लगाई, चार ही यहाँ लगाई, चार से ही इसको गुणा किया तो ये पाँच सौ छिहत्तर आ जाता है और इसका वर्गमूल चौहत्तर आ जाएगा। तो ये मैं आपको डायरेक्ट बता रही हूँ, बाकी आप इसको जब इस तरीके से करोगे तो ये सीधा सैंतीस पे जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा लंबा पड़ने वाला है आपके लिए। तो तीन सात इक्कीस, दो तीन तीन नौ और दो ग्यारह, छः में से एक गए पाँच, तीन में से एक गया दो, नौ और ये सात पे चला जाएगा दो सौ उनसठ। तो ये यहाँ पर आपका आएगा सैंतीस। ध्यान देना ये भी सैंतीस है, कोई बच्चे को समझ ना आए तो सैंतीस एकम सैंतीस। तो ये बन जाएगा ए सी का वर्ग बराबर बनेगा सैंतीस का वर्ग और ए सी की वैल्यू आ जाएगी सैंतीस मीटर, अर्थात जो गाय है वो सैंतीस मीटर चलकर आएगी। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो अपनी workbook में, तो बाकी जब आप मैथ्स में करोगे तो आप वहाँ लंबी विभाजन विधि से भी सीखोगे। प्रश्न संख्या सत्रह, ताश के पत्ते में एक्स का मान ज्ञात करो। थोड़ा इसको समझना भाई, ए, ये इस तरह है, ये दो और ये चित्र यहाँ बीच में अधूरा है, तो ये आप, मैं इसको ये पूरा कर रही हूँ और मैं ऐसे कर रही हूँ। ये लाइन एक्स है, ये लाइन एक्स है, तो ये नब्बे का कोण है, ये दूरी अड़तालीस है, ये दूरी चौंसठ है और ये एक्स है। तो जो x का वर्ग होगा वो क्या होगा, अड़तालीस का वर्ग जमा चौंसठ का वर्ग। समझ में आ रही मेरी बात? ये चौंसठ ये दूरी चौंसठ बस, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी अड़तालीस, तो ये हमने निकालनी है। तो अब हम फटाफट से पहले अड़तालीस का वर्ग कर लेते हैं। आपने हर कैलकुलेशन को अपने आप करना है। आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस, जितना अपने आप करोगे उतना मैथ स्ट्रॉन्ग होता है। चार अट्ठे बत्तीस, तीन चार चौक सोलह और तीन उन्नीस, चार आठ और दो दस, नौ और तीन बारह और एक तेरह, एक और एक दो, ये आएगा दो हज़ार तीन सौ चार। और जब आप बेटा जी चौंसठ को चौंसठ से करिएगा, चार चौक सोलह, चार छिक चौबीस और एक पच्चीस, छः चौके चौबीस हासिल पाई दो, छः छिक छत्तीस और दो अड़तीस, छः पाँच और चार नौ, आठ और दो दस, चार हज़ार छियानवे। और जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे, चार हज़ार छियानवे और दो हज़ार तीन सौ चार, छः और चार दस, नौ और एक दस, एक चार, चार और दो छः, कितना आया चौंसठ सौ। चौंसठ सौ का वर्गमूल तो हम अभी पीछे निकाल चुके हैं, तो x की वैल्यू आ जाएगी अस्सी। कितनी आ जाएगी, चौंसठ का वर्गमूल आठ और दो जीरो हैं तो एक जीरो लगकर x का मान अस्सी आ जाएगा। और ये आपका लास्ट प्रश्न है अठारहवां, इनमें से कौन से त्रिक पाइथागोरियन त्रिक हैं जिसकी हमें जांच करनी पड़ेगी। ठीक है, फटाफट सबके वर्ग करते चलो, मुंह जुबानी करके देखने की जरूरत नहीं है। सात मतलब इस पे तो जो होंगे उन्हीं को करके दिखाएंगे। सात का वर्ग उनचास, आठ का वर्ग चौंसठ और पंद्रह का दो सौ पच्चीस, ये बड़ा है। इन दोनों का जोड़ देखो इसके बराबर आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो हम ये लिख देंगे कि नहीं, यह पाइथागोरियन त्रिक नहीं है। आगे चलें, दो तीन और पाँच, देखो जरा, दो का वर्ग चार है, तीन का वर्ग नौ है, पाँच का वर्ग पच्चीस है। नौ और चार का जोड़ पच्चीस तो नहीं आ रहा, पच्चीस और नौ का जोड़ चार नहीं आ रहा, तो ये भी हमारा पाइथागोरियन त्रिक नहीं है। पाँच बारह और तेरह ये है हमारा, आप इसको करके भी देख लेना। तेरह का जो वर्ग आएगा वो पाँच का वर्ग जमा बारह का वर्ग होगा, तो आप लिखो हाँ यह पाइथागोरियन त्रिक है। देख कर करके देख लो भैया, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर है, पाँच का वर्ग पच्चीस है, बारह का कर लेना एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस और पच्चीस का जोड़ एक सौ उनचास, एक सौ उनहत्तर आएगा। दो संख्याओं के वर्गों का जोड़ अगर तीसरे के बराबर हो तो वो तीनों मिलकर पाइथागोरियन त्रिक बनते हैं। सात, चौबीस और पच्चीस भी बनेगा, क्योंकि पच्चीस का जो वर्ग होता है वो सात का वर्ग जमा चौबीस का वर्ग होता है, तो हाँ यह भी पाइथागोरियन त्रिक है। इसको भी आप जल्दी से करके देख लो। पच्चीस का वर्ग होता है छः सौ पच्चीस, सात का वर्ग होता है उनचास, चौबीस का वर्ग अभी अभी बताया था पाँच सौ छिहत्तर। जब मैं इन दोनों को जोड़ूंगी तो छः सौ पच्चीस आएगा और ये लास्ट बच जाता है।
और ये लास्ट वाला भी हमारा पाइथागोरियन तरीका है, मैं जल्दी से आपको करके दिखाती हूँ। बारह का वर्ग एक सौ चवालीस होता है, करके देख लेना। पैंतीस के वर्ग का मतलब पैंतीस को पैंतीस से गुना करना, एक हज़ार दो सौ पच्चीस आएगा। सैंतीस का वर्ग अभी अभी इस सवाल में ये हमने यहाँ पर ये किया है, तेरह सौ उनहत्तर आ रहा है। और हम देख सकते हैं कि एक सौ चवालीस में जब बारह सौ पच्चीस जोड़ोगे तो तेरह सौ उनहत्तर आएगा, यानी बारह का वर्ग जमा पैंतीस का वर्ग बराबर है सैंतीस का वर्ग, तो इसका उत्तर भी हाँ आ जाएगा। तो ऊपर के दो पाइथागोरियन त्रिक नहीं थे, ये तीनों पाइथागोरियन त्रिक हैं। और इसी के साथ आपका चैप्टर नंबर छः वर्ग और वर्गमूल समाप्त हो जाता है। कोई डाउट है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखो और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करो। लेक्चर पसंद आए तो सब्सक्राइब सबसे पहले करना है और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करना है। Thank you.